भारत में 1950 से 2015 के बीच हिंदुओं की आबादी 7.82 फिस्ती घड़ गई है वहीं इसी बीच मुसल्मानों की आबादी में 43.15 फिस्ती बढ़ोतरी दर्ज की गई है हिंदुओं की आबादी घटने का सिलसला पडोसी हिंदु बहुले नेपाल में देखने को मिला है साथी मयानमार में भी बहु संख्यक बौधों की आबादी में गिरावट आई है इसके विप्रेट पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान में वहां की बहु संख्यक आबादी मुसल्मानों की संख्या बढ़ गई है और अल्प संख्यों की संख्या समट गई है प्रधान मंत्री के आर्थिक सलहकार परिशद ने अपनी ताजा रिपोर्ट में खुलासा किया है रपोर्ट के अनुसार दुनिया के अधिकांश मुसलिम बहु संख्य देश में मुसलिम आबादरे में बढ़ोती हुई है वही हिंदू, इसाई, अन्य धर्म बहुले देशों में बहु संख्या का आबादी में कमी आई है प्रधान मंत्री के आठिक सरहकार परिशद ने दुनिया के 166 देशों में 1950 से 2015 के बीच आये जन सांकिकी बदलाव का अधियन किया है परिशद ने इसी महीने रिपोर्ट जारी की है इन देशों में बहु संख्याफ उन्हें माना गया है जिनकी आबादी 75 फीस्ती से जादा है रिपोर्ट के मुदाफिक इस देशों में 65 सालों में बहु संख्यों को की आबादी में 2 फीस्ती की कमी आई है लेकिन ये सिलसला मुसलिम बहु संख्य देशों पर लागू नहीं होता मुसलिम बहु ले अरति देशों में मुसलिम अबादी बढ़ी ही है रिपोर्ट का उदेश है किसी देश के जन सांक्य की परिवर्तन का वहां की लोगतांस्विक प्रक्रिया और साशोपराली पर पढ़ने वाले असर का आंकलन है दक्षन इश्याय देशों में 65 सालों में आए जन सांखे की परिवर्तन की तस्वीर पेश करते हैं वे रिपोर्ट में कहा गया कि मयनमार में बहु संख्यक बौधे आबादी जबकि भारत की हम बात करें तो भारत में हिंदू आबादी में कमिक असल सल नेपाल में भी देखा गया और वहां हिंदूों की संख्या 84.30% से घटकर 81.26% तक पहुँच गई है भारत में मुसल्मानों के साथी इसाई और सिक अल्पसंख्यक की अबादी में क्रमशा 5.38% और 6.58% की बढ़ोतरी हुई अफगानिस्तान में भी मुसल्माबादी 88.75% से बढ़कर 89.601% पहुँच गई है दक्षिन एश्या में अकेले मालदी में मुसल्माबादी में मामुली गिरावर दर्ज की गई जो 99.83% से घटकर 98.36% पर आ गई है देखे देश के चुनाव में घट्टी आबादी मुद्दा कल से गरमाया हुआ है जहां भाजपा नेता हिंदों की घट्टी आबादी पर चिंता जाहिर कर रहे है वहीं दूसरी और कॉंग्रिस को भी कोसने में कोई कोर कसर नहीं चोड़ रहे अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि सरकार को आखिर ये सर्वे का रिपोर्ट चुनाव के मध्य में जारी करने के आखिर क्या जूरत थी क्या भाजपा को सत्ता में वापसी ना कर पाने का डर सता रहा है क्या भाजपा 2014-2019 की तरह हिंदूत के लहर में खुद को पार लगाना चाहती है क्या शुरू के तीन चर्णों मुई सीटे के नुकसान पर दामज कंच्रोल हो रहा है कई वर इश्पत्रकारों का मानना है कि 2019 दक्षण में भारत भाजपा को 130 सीटों में से 39 सीटे मिली थी लेकिन इजवार दक्षण का किलाब भेदने के चक्कर में भाजपा इजवार करनाटक के दुर भी खो दिया है वह कांगरिस से भाजपा के आखरी दुर करनाटक को भी भाजपा से चीन लिया एक रुपोर्ट के मताबिक भाजपा इस बार करनाटका में पहले जैसे मुझबूत नहीं है पहले करनाटक में हुए विदानसभा चनाव में हार मिली फी डीके के मास्टर प्लान ने राजपा चनाव में भाजपा के विधायकों की क्रॉस वोटिंग ने भाजपा की बेचया नहीं बढ़ा दी हाली में हुए प्रजवल रिवन्ना के जुड़े वीडियो भाजपा और के सयोगी दल जेडियस को बहुत नुकसान पहुचा रहे हैं दूसरी तरफ तिलंगाना में कॉंग्रस की नहीं-नई सरकार बनी है तिलंगाना के सीम रेवन्त रेड़ी जिस साब से ब्यारेस और भाजपा के निताओं को कॉंग्रस में शामिल कर रहे हैं ऐसा लगता है जैसे तिलंगाना में विपक्ष को खतम करके ही दम लेंगे अब इस चुनाम में भाजपा के लिए राजस्थान से भी कोई अच्छी खबर आन नहीं रही है पिश्ली बार जोहां राजस्थान में भाजपा को 25 सीटे मिली थी वहीं इस बार भाजपा को राजस्थान में बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है बाजपा राजस्तान के कुछ सीट चुरू, जुंजनू, सीकर, नागौर, डुंगुरपूर, बासवाडा, जैसलमेर, बारमेर, टोंग सवाई, माधोपूर, गंगानगर, भरतपूर, दासों में कमजोर साबित हो रही है और ये सीट हार भी सकती है वही कोटा, जोदपूर, भिलवाडा, जैपूर, ग्रामिल पर कड़ी टकर है भाजपा के दिगज रिता, ओम बिर्ला, कैला, शौगरी, गजिंदर सिंग, शेखावत, कड़ी टकर में फस्ते नजर आ रहे है अब ऐसे में भाजपा की बेचैनी तो लाजमी है चिनाव में सीटों को लेकर संशे अभी भी भाजपा में बना हुआ है अब ऐसे में अगर आबादी, मंगर सूत्र, गाई, हिंदू, मुसलिम, अडानी, अंबानी, भाजपा अगर बात करती है तो ऐसे में लोगों के लिए कोई नई बात नहीं है अबादी, मुसलिम, अबात नहीं है